हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Welcome to dronetechdoctor once again. तो this video is regarding again M thirty S regarding display display colours and all that. काफ़ी लोग कह रहे हैं इसमें येलोइश से कलर हैं और ए फिफ्टी एस से कंपैरिजन कर रहे हैं कि उसकी स्क्रीन बेटर है। तो इन सब का डिस्प्ले के बारे में आपको डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई येलोइश नहीं है, कोई वाइटिश नहीं है, ये फिल्टर्स का कमाल है। पूरा डिटेल बताने वाला हूँ वीडियो में। तो जिसको कोई प्रॉब्लम आ रही है कि हमारा M thirty S yellow colour दिखा रहा है, मतलब येलोइश टिंज दे रहा है या वाइटिश ज़्यादा दे रहा है, लेकिन ए फिफ्टी में ज़्यादा है ए फिफ्टी एस में, तो हमें वो लेना चाहिए। तो ये पूरा डिस्प्ले से रिलेटेड वीडियो है। एम थर्टी एस का काफ़ी डिमांड में क्वेश्चन था, तो बताने वाला हूँ, पूरा समझाऊंगा क्या चक्कर है ये, और फिर आपको दिखाऊंगा कैसे आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, अभी सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें ये इन्फॉर्मेशन, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन है, कई लोग कह रहे हैं इसमें येलोइश से कलर आते हैं इसलिए हमें इसका डिस्प्ले पसंद नहीं आया। तो ये येलोइश वाइटिश का क्या चक्कर है पूरा बताने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, इसमें बेसिकली एम थर्टी एस और ए फिफ्टी और जितने भी Samsung के फ़ोन्स हैं सब में डिस्प्ले जिसमें A M O L E D जिसमें O L E D display आता है वो सेम है, उसकी क्वालिटी सेम है। ऐसा नहीं है कि एम थर्टी एस में घटिया डिस्प्ले लगा हुआ है, ए फिफ्टी एस में ज़्यादा अच्छा लगा हुआ है, या इनका जो टॉप एंड जो कहते हैं फ्लैश फ्लैगशिप फ़ोन्स हैं उसमें डिस्प्ले बहुत अच्छा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सब में डिस्प्ले सेम है, O L E D display है। अब बात होती है येलोइश वाइटिश क्यों हो रहा है, तो ये बेसिकली फ़िल्टर्स का कमाल है फ्रेंड्स। फ़िल्टर इसमें दिया गया था इसको, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फ़िल्टर है ब्लू फिल्टर। अगर आपका ब्लू फिल्टर ऑन है तो आपको ये जो वाइटिश कलर जो होता है ना थोड़ा सा येलो दिखेगा। ऑन the other hand अगर आपका ब्लू फिल्टर ऑफ है तो वो आपको बिल्कुल वाइट दिखेगा। तो ये डिफरेंस आपको इसमें मैं करके दिखाता हूँ, पता लग जाएगा। अब इसका फ़ायदा क्या है, ये फ़िल्टर क्यों दिया गया है? दरअसल ये आपके कंफर्ट लेवल के लिए, आपकी आइज़ के कंफर्ट के लिए ये साइंटिफिकली रिसर्च की गई है कि जो ब्लू फिल्टर है हमारी इस एल सी डी मतलब ओ एल ई डी डिस्प्लेज में जो ब्लू लाइट आती है डिस्प्लेज के अंदर, वो आंखों के लिए हानिकारक होती है और उसको अगर आप ज़्यादा देर तक देखते हैं तो आपको डिस्कम्फर्ट होने लगता है। तो वो चीज़ को हटाने के लिए ऑप्शन दी जाती है आजकल के जो फ़ोन जैसे एम थर्टी एस में भी है, फ्लैगशिप फ़ोन में भी है, कि आप वो ब्लू फिल्टर ऑन कर लें। तो जैसे ही आप ब्लू फिल्टर ऑन करते हैं तो वो जो वाइटिश सा जो टिंज आ रहा होता है ना <clears throat> वो हल्का सा येलो हो जाता है, हल्का सा <clears throat> sorry. लेकिन वो येलोइश भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। कईयों को ज़्यादा येलो कंफर्टेबल लगता है, कईयों को थोड़ा कम येलो कंफर्ट लगता है। मैंने मीडियम में रखा हुआ है कि वो वाइट वाइट से हल्का सा ऑफ वाइट हो जाता है। तो उससे फ़ायदा ये होता है कि आपकी आंखों पे स्ट्रेस नहीं बढ़ता। लेकिन कईयों को ऑफ वाइट पसंद नहीं, थोड़ा येलोइश में ज़्यादा कंफर्ट लगता है, तो वो उसकी भी चॉइस उसमें दी गई है। ऑन the other hand आपको ये ब्लू फिल्टर ऑन नहीं करना, ब्लू फिल्टर ऑन करेंगे तो ब्लू लाइट हट जाएगी, तो येलोइश टिंज आता है, तो येलोइश आप कंट्रोल कर सकते हैं, वो भी दिखाऊंगा। ऑन the other hand अगर आपको येलोइश पसंद नहीं आ रहा है तो सिंपली जाके आप ब्लू फिल्टर को ऑफ कर दें, वो वाइट हो जाएगा। तो यही है फ़र्क, ये आपके कंफर्ट के लिए बनाया गया है। तो कईयों को लग रहा है कि इसमें येलोइश आ रहा है, तो हो सकता है आपके में फ़िल्टर ऑन हो और उसमें येलोइश टिंज बहुत ज़्यादा किया हो, तो वो भी आप घटा सकते हैं। कैसे घटा सकते हैं वो इस वीडियो में पूरा डेमो देने वाला हूँ। चलिए चलते हैं इसकी स्क्रीन।
तो ये मैंने खोल लिया है। अब मैं आपको पहले जाता हूँ डिस्प्ले के अंदर। तो ये सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर डिस्प्ले में देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा वन टू थ्री, तीसरे नंबर में ब्लू फिल्टर, ये मैंने ऑन किया हुआ है। अब देखिए जैसे इसको मैं ऑफ़ करता हूँ तो आपको ये वाइटिश लगेगा, और जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ तो थोड़ा सा आपको येलोइश लगेगा। सी, और इसको आप कंट्रोल भी कर सकते हैं। ये है ओपेसिटी, इसको आप जितना ज़्यादा कर देंगे देखिए कितना येलो हो गया अभी है। तो कईयों को ये आंखों को अच्छा लगता है तो आप इसको येलो रख सकते हैं। स्क्रीन में इतना नहीं दिख रहा लेकिन मैंने इसको ऑलमोस्ट मिडल में रखा हुआ है। तो अगर आपको ज़्यादा येलो लग रहा है और आपको फ़िल्टर का फ़ायदा भी लेना है तो आप इसको मिडल में कर दें, तो इससे आपको ज़्यादा येलोइश भी नहीं लगेगा और आपको ब्लू फिल्टर से मदद भी मिल जाएगी। और ऑल ऑल टुगेदर अगर आपको ब्लू फिल्टर ऑफ करना, मतलब फ़िल्टर ऑन करना ही नहीं है, तो यहाँ से जाके ऑफ़ कर दें तो बिल्कुल वाइट हो जाएगा। तो ये मैं रिकमेंड करूँगा इसको ऑन रखें। बाकी येलोइश कितना चाहिए आप ओपेसिटी में जाएँ, ज़्यादा येलो चाहिए तो इसको आगे बढ़ा दें, अगर कम येलो चाहिए तो इसको मिडल में रखें, जैसे मैंने मिडल में रखा हुआ है। तो इससे आपकी आंखें भी बचेंगी और आपके कलर्स में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये।
तो होप आपको पसंद आया होगा video. So M thirty S के कलर्स में कोई फ़र्क नहीं है, सबके डिस्प्ले सेम है Samsung के फ़ोन में, इवन आईफोन में भी Samsung के डिस्प्ले जा रहे हैं आजकल। तो होप आपको पसंद आएगी इन्फॉर्मेशन। कोई भी आपका क्वेश्चन M thirty S को लेकर है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें। बहुत अच्छा फ़ोन है, काफ़ी को नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ भाइयों जाके सिम चेंज कर लें, हो सकता है उससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाए। अदरवाइज़ मुझे नेटवर्क की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जिस जिसके पास ये फ़ोन है और उसको प्रॉब्लम नहीं आ रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि लोग इस फ़ोन को बेधड़क ले सकें। Thank you very much for being here and wishing you everybody happy new year in advance. Thank you.